भले ही सरकार पीडित महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए पाइलेट प्रोजेक्ट या फाई आर आपके द्वार सेवा की सुरुवात की है लेकिन तमाम कानूनों के बाबजूद पीडित महिलाओं को न्याय के लिए दरदर भटकने को मजबूर होना पड़ रहा है कुछ ऐसा ही दिखा सिंग्रोली जिले के चितरंगी थाना छेत्र के एक गाउं में जहां आठ जनवरी को गाउं के ही एक दवंग युवक ने पडोस में रहने वाली एक यूबिती के साथ रेप किया इस दोरान यूबिती चीखी चिलाई तो पहुँचे परजनों ने आरोप को घर के भीतर ही बंद कर दिया और हैंडड डायल को सूचना दी जहां मौके पर पहुची पुलिस आरोपी को गिरपतार कर ठाने ले गई और फिर उसे छोड़ दिया इस पूरे मामले में चितरंगी पुलिस की संबेदन हींता देखने में आई है पीडित महिला ने आरोप लगाया है कि पहले तो चितरंगी पुलिस उसे दिन भर ठाने में बैठाई रही और साम ढलते ही यह कह दिया गया कि जाकर महिला ठाने में सिकायत दर्ज करवाए लापरवाही की हद तो तब हो गई जब चितरंगी ठाना पुलिस ने रेप के आरोपी को पकड़ा और बीच रास्ते में ही छोड़ दिया यहां तक कि मीडिया से पुलिस की अधिकारी इस मामले में बात करने को भी तैयार नहीं है ऐसे में इस रेप पीडिता को न्या मिलेगा या नहीं इस पर सवालिया निसान है रेप पीडिता को सुने पर अधिके लिए पर शॉड़ दिया नहीं पहर शुड़ दिया नहीं पर काथ नहीं नहीं के तो के बाद हम बला हूँ नहीं बलाएं फिर काथ ने ओके आधियर गली में पैसा देके छोड़ दिह तो रिपोर्ट तुमाने लिखी गए है नहीं हमारी पॉर्ट नहीं लिखी गए गए उन्गमेश मुंसी कहें कि का थन जाब मेल्या थानम चली जाए तुमाने लिखी फेर इहां चला है तो रहे साथ गलत कम कब बारा आट ताइब चाब पैसा दाइक छुनाएं तो हां सुनवाई नहीं है कोई सुनवाई नहीं है थाना में किती देर बैठे रहे बहुत दार बैठारन साब एक दिन गंत पुडा दिन बैठारन फेर बिहान से फेर दुए धाई घंटा वाइठा रहन राथ होई लगते चला अंगरे फिर कहीं दें कि यहां से हर जो बार चलियों का साम नब जाब बाहर हमार रिपोर्ट लिखी नहीं का थे नहीं हमी ही रह बसको ही हां हर जो थाने मुका कर गए चरी जो महिला थाना हाज अस्पी साथ में लाहते का बोली नहीं का बोली नहीं का बोली नहीं का बोली है